लगातार यहाँ पर मंदिर का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। दिसंबर तक मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जानी है। जनवरी 2024 तक श्रद्धालुओं के लिए ये मंदिर खोल दिया जाएगा। जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट निर्माण की ये समीक्षा कर रहा है। तो अयोध्या से जुड़ी ये खबर प्रभु राम, प्रभु श्री राम से जुड़ी कि यहाँ पर श्री राम के भव्य मंदिर का निर्माण चल रहा है और अब इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए आलोक हमारे साथ जुड़ गए हैं। आलोक जी, आप अभी वहीं पर मौजूद हैं। सबसे पहले तो तस्वीरें भी साझा कीजिए क्योंकि मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा है, कितना निर्माण हो गया है और श्रद्धालु जो है वो भी बड़ी ही बेसब्री से भक्त लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब ये मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो और कब मंदिर खुले और हम प्रभु श्री राम के दर्शन करें।
जी बिल्कुल, हम मंदिर प्रांगण में ही मौजूद हैं, आप देख सकती हैं। ये हम अपने कैमरामैन से कहेंगे आपको यहाँ से जूम करके दिखाएं गर्भगृह की तस्वीरें जहाँ पर प्रभु श्री राम की जो है मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होगी।
जी।
एकदम सीधे आप देख रही होंगी, स्क्रीन पर दिखेगा जो है कि किस तरह से वहाँ पर एक जो है कमरा दिख रहा है, वहाँ पर एक झंडा लगा है और उस जगह पर ही प्रभु श्री राम यानी मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जो प्रतिमा है, जो खड़ी मूर्ति है, वो प्रतिष्ठित की जाएगी।
बिल्कुल।
और ये माना जा रहा है, जो जानकारी दी जा रही है कि दिसंबर तक जो है, इस साल के दिसंबर तक जो है मूर्ति जो है वहां पर प्रतिष्ठित कर दी जाएगी, प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी मूर्ति की। और इसके बाद जो है अगले साल यानी 2024 जनवरी तक मंदिर जो है श्रद्धालुओं के लिए दर्शन के लिए खोल दिया जाएगा, क्योंकि एक लंबे संघर्ष, एक लंबी प्रतीक्षा और एक लंबे इंतजार के बाद जो है मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हुआ था और एक भव्य जो है राम मंदिर यहाँ बन रहा है। आप देख सकते हैं किस तरह से मंदिर के जो स्तंभ हैं, जो दीवारें हैं, उस पर नक्काशी की जा रही है।
जी जी।
ये सारे राजस्थान से पत्थर आ रहे हैं और हाथ से बारीक काम किया जा रहा है। यहाँ पर छीनी हथौड़ी की मदद से मशीनें नहीं लगाई जा रही हैं और सुंदर कलाकृतियां जो है उकेरी जा रही हैं। तो काफ़ी संख्या में कारीगर यहाँ लगे हुए हैं। जो श्री राम मंदिर निर्माण जो ट्रस्ट है श्री राम जन्मभूमि, वो लगातार इसको जो है इसकी निगरानी कर रहा है और इसमें तमाम जो संस्थाएं हैं वो मदद कर रही हैं, चाहे टाटा हो, चाहे आईआईटीज हो या फिर जो है एलएनटी हो, उनकी जो है इस पे सेवाएं ली जा रही हैं ताकि एक भव्य और दिव्य राम मंदिर निर्माण हो और जब श्रद्धालु यहाँ पर देश विदेश से आए।
जी। बिल्कुल आलोक, मंदिर को बेहद ही खूबसूरती से तराशा जा रहा है। और एक चीज और, वहां पर आलोक कोई मौजूद है जिनसे आप बात कर सकते हैं मंदिर के संदर्भ में?
देखिए बिल्कुल यहाँ पर जो है चूंकि बहुत सारी मीडिया के लोग आए हुए थे आज, जो है मीडिया को इसलिए यहाँ बुलाया गया था ताकि जो है राम मंदिर निर्माण की प्रगति जो है श्रद्धालुओं को और दर्शकों को दिखाई जा सके, क्योंकि लोग लगातार लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं कि मंदिर कब जो है पूरा होगा।
जी बिल्कुल।
और हाँ, तमाम यहाँ पर लोग हैं, हमने कुछ लोगों से बात भी की है, कुछ प्रोजेक्ट मैनेजर और जो है जो ट्रस्ट है राम मंदिर से उसके जुड़े हुए जो लोग हैं उनसे हमने बात की है, कुछ इंजीनियर से भी बात की है।
जी।
लेकिन अभी चूंकि जो है कुछ यहाँ पर लोग हैं, हम उनसे बात करते हैं, कोशिश करते हैं जो मंदिर से जुड़े हुए हैं, ये एलएनटी से जुड़े हुए लोग हैं। आप क्या किस भूमिका में हैं इस राम मंदिर निर्माण में?
Single man.
क्या काम कर रहे हैं, किस तरह से काम हो रहा है यहाँ पर? जो है एल एन टी की तरफ से आप क्या कर रहे हैं,
हम्म
सिंगल मैनी कर रहे हैं टावर क्रेन का।
क्या बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं उसको आप?
बना नहीं रहे हैं, पत्थर उठवाते हैं।
पत्थरों को क्रेन से उठवा कर यहाँ पर ला रहे हैं। तो ये पत्थरों को जो पत्थर पत्थर कहाँ से आ रहे हैं? राजस्थान से।
जी, राजस्थान से आ रहे हैं।
ये राजस्थान से जो पत्थर लाए जा रहे हैं, बड़े बड़े जो है बोल्डर हैं, उनको ला रहे हैं और उनको जो है मशीनों से उठाकर यहाँ पर लाकर तराश रहे हैं।
जी
यहाँ पर टाटा की तरफ से भी लोग मौजूद हैं, हम बात करना चाहेंगे। क्या क्या नाम है आपका?
राजीव दुबे, मैं कंस्ट्रक्शन मैनेजर हूँ।
राजीव जी यहाँ पर सेक्शन मैनेजर हैं, कंस्ट्रक्शन मैनेजर।
कंस्ट्रक्शन मैनेजर।
राजीव जी कुछ बताइए, क्या जो है सामान सामग्री उपयोग में ला, जो है लाई जा रही है इस इन पत्थरों को जोड़ने के लिए मंदिर निर्माण में?
मंदिर निर्माण में पत्थरों को जोड़ने के लिए तो कॉपर की पेंस लगाई जा रही है और अंदर इसमें की रहती है, एक की बना करके दूसरे में चली जाती है, इस तरीके से फंसा जाता है। चूँकि लोहे का इसमें कहीं पर भी पूरे निर्माण में उपयोग नहीं किया गया क्योंकि उसकी लाइफ कम होती है, तो इस तरीके से ये निर्माण जो है कॉपर पिन और शेयर की इसी पत्थर की बन जाती है, एक दूसरे में ग्रुप फंस जाता है, इस तरीके से किया जा रहा है।
देखिए, जैसा इन्होंने बताया, लोहे
फ्लोर में हम जी जी मकराना
जी
का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है क्योंकि लोहे की उम्र कम होती है, उसमें जंग लग जाती है, तो तांबा इस्तेमाल किया जा रहा है। सीमेंट का भी इस्तेमाल बहुत कम किया जा रहा है।
बिल्कुल
बहुत कम मात्रा में किया जा रहा है, बहुत ही कम मात्रा में किया जा रहा है। केवल ये पत्थर से दूसरा पत्थर जब रखते हैं एक दूसरे के ऊपर तो उसमें हल्का सा ग्रुप बनाने के लिए, ताकि एक दूसरे की पकड़ बन जाए, तो वो जो स्पेस रहता है उसमें उसमें सीमेंट डाला जाता है और उसमें भी एक कंपाउंड मिला दिया जाता है ताकि जो है वो और ज़्यादा स्ट्रेंथ हो जाए उसमें।
ये अभी भूतल कंप्लीट हुआ है, इसके ऊपर प्रथम तल, द्वितीय तल, फिर उसके ऊपर तीसरा तल।
ये सारी ये, ये सारी चीज़ें हाँ, दिसंबर के बाद का ये है। अभी टाटा का ये काम है कि हमको ड्राइंग डिजाइन और as a project management consultant होने के नाते हमको प्रथम तल 30 दिसंबर के पहले तैयार ये सॉरी हमारा जो
रा, रामलला का गर्भगृह इसी तल पर है, रामलला यहीं पर विराजेंगे, इसलिए इसको जो है इस साल कंप्लीट कर देना है।
30 दिसंबर से पहले ही हमको ये हैंड ओवर कर देना है। चूँकि सुरक्षा की दृष्टि से शायद जनवरी माह में ऐसा ट्रस्ट ने डिसाइड किया हुआ है कि चौदह जनवरी से बारह जनवरी के बीच शायद इसको।
बिल्कुल आलोक, तो आपने बातचीत की और जानकारी ये सामने निकल के आ रही है कि सेक्शन वाइज, पार्ट वाइज इस मंदिर का काम हो रहा है और जिसमें एक महत्वपूर्ण योगदान ये सभी कार्यकर्ता, इंजीनियर निभा रहे हैं और नक्काशी यहाँ पर की जा रही है, बेहद ही खूबसूरत तरीके से इसको निखारा जा रहा है। बहुत शुक्रिया आलोक तमाम जानकारी के लिए और बातचीत के लिए।